विवा प्रेम का लक्ष है ति प्रहम है ता और इसी इसीलिए मनुष्य सदेवा यह भूलकर बैड़ता है सोचता है कि विवा ही प्रेम का लक्ष है मनुष्य प्रेम को पाना ही प्रेम समझ लेता है अब देखिये ना इस संसार में कुछ ऐसे भी भाक्यशारी लोग है जिनका विवा उनके प्रेम के साथ होता है कुछ का प्रेव ऐसा भी जिन्हें विवश होकर ना चाहते हुए भी किसी और के गले में वर्माला डालनी पड़ती है किन्तों ये दोनों भूल कर बैठते हैं था विवा के पश्चात वो सोचते हैं कि हमें तो सब कुछ मिल गया हमने तो प्रेम प्राप्त कर लिया हमारा लक कि पूर्ण हुआ है तो उसके पश्चात ये जो प्रेम है था कहीं न कहीं खो जाता है और जिन्हें प्रेम ना मिला वो प्रेम ना मिल पाने की पीड़ा में प्रेम ही भूल जाते हैं ये प्रेम ना ही शारे रिख है ना ही बहुत धिक ये प्रेम तो आपनी आत्मा के प्रे का समर्पन है यह विवा एक संबंध अवश्य है और इसमें कुछ भी अनुचत नहीं है यह विवा प्रेम से प्रतिबंदित नहीं है तो कि प्रेम कहीं उच्छा है अब यदि मैं आपको उधारण दू तो क्या राधा के विवा के पश्चात मैं उसकी सुख की कामना करना छोड़ दू कैसे मैं प्रयास न करूं कि राधा जीवन में सदा सदा के लिए सुखे रहे क्या मेरे मन में राधा के लिए प्रेम कम हुआ क्रिष्ण का राधा के प्रती प्रेम क्रिष्ण में समाहित है न दाओ ये प्रेम पाप तब बन जाएगा जब इस प्रेम के बदले हम कुछ चाहेंगे किन्तो यदि ये प्रेम समर्पित हो तो ना ही ये अनीती है ना ही ये बाप है और यही मैं राधा को समझाने के लिए यही इस संसार को समझाने के लिए मैंने बरसाना से विदा लेने का मेरा निहरे त्याब दिया था ताकि मैं इस संसार को सिखा पाँ कि ना ही इस प्रेम में कोई बंधन बाधा है ना ही विवा इस प्रेम का लक्ष है प्रेम का लोगा है